हरियाणा के अंदर जो मकान रिपेयर के लिए, मकान मरम्मत के लिए अस्सी हजार रुपये दिए जा रहे हैं सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग के तरफ से, तो उन्होंने एक सार्वजनिक सूचना न्यूज़पेपर के माध्यम से सभी लोगों को शेयर की है नए डॉक्यूमेंट अपडेट के बारे में। तो क्या नई अपडेट है, ये क्या ये सार्वजनिक सूचना है जो न्यूज़पेपर के माध्यम से हरियाणा वासियों को दी गई है, उसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को जरूर देखिए अगर जिसने भी ये फार्म भरे हैं और जो भी फार्म भरने के इच्छुक हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता अनुसूचित जातियां एवं पिछड़े वर्ग कल्याण विभाग तथा अंत्योदय सेवा, इतना बड़ा नाम रखा है इस विभाग का। यही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना, इसी विभाग के जरिए लोगों को ये अस्सी हजार रुपये जो मरम्मत के हैं, मकान मरम्मत के, वो मिलते हैं। सार्वजनिक सूचना है, देखिए, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता अनुसूचित जातियां एवं पिछड़े वर्ग कल्याण विभाग तथा अंत्योदय सेवा हरियाणा पंचकुला के डॉक्टर के द्वारा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना चलाई जा रही है। उक्त स्कीम समाज के सभी वर्गों, जितने भी वर्ग हैं समाज के, जिनकी इनकम, वार्षिक इनकम है जो एक लाख अस्सी हजार रुपये तक है, के लिए ये योजना चलाई जा रही है, जिसमें सरकार द्वारा अस्सी हजार रुपये की अनुदान राशि दी जाती है। स्कीम का लाभ प्राप्त करने के लिए सरकार द्वारा नियम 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 एवं शर्तें निर्धारित की गई हैं। क्या हैं? प्रार्थी हरियाणा राज्य का स्थायी निवासी होना चाहिए। प्रार्थी का परिवार पहचान पत्र भी होना चाहिए। प्रार्थी का जो मकान है वह दस साल पुराना होना चाहिए और मरम्मत योग्य होना चाहिए, रिपेयर योग्य होना चाहिए भाई, वो दस साल का पुराना मकान भी होना चाहिए और मरम्मत के काबिल भी हो। प्रार्थी द्वारा मकान मरम्मत के लिए किसी अन्य विभाग से कोई भी लाभ ना लिया हो। यदि प्रार्थी इस योजना के तहत पहले लाभ लिया हो तो वह दस वर्ष बाद ही मकान मरम्मत हेतु आवेदन कर सकता है। ठीक है, इसके अतिरिक्त जिन्होंने पहले इस स्कीम के तहत लाभ न लिया हो उनके लिए यह शर्त लागू नहीं होती। जिन्होंने इस स्कीम के तहत कोई भी लाभ न लिया हो कभी भी, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपने पहले भी इस स्कीम का लाभ लिया है लेकिन आपको 10 साल पूरे होने चाहिए तभी आपको दोबारा लाभ मिलेगा। लाभ पात्र का स्वयं का बैंक खाते की कॉपी होनी चाहिए और वो आधार कार्ड से लिंक होनी चाहिए, जो अप्लाई कर रहा है उसी का खाता हो और वो आधार कार्ड से लिंक भी हो। जिस मकान की मरम्मत की जानी है वह प्रार्थी के ही नाम होना चाहिए। यह ध्यान रखने वाली बात है भैया। जिसके नाम मकान है वही इसको अप्लाई करे, यानी कि अप्लाई करने वाले के नाम पर ही वह मकान होना चाहिए। प्रार्थी की निर्माण योग्य मकान की फोटो, यानी कि जहां पर आपका निर्माण होना है, जहां से टूट फूट हुई है, वहां खड़े होकर आपको फोटो खिंचवानी है, जरूरी है वो, ठीक है। उक्त योजना का लाभ लेने हेतु इच्छुक व्यक्ति अपना registration Saral Haryana dot G O V dot in पर संबंधित जिले के अंत्योदय केंद्र में जाकर जम जाकर करवा सकते हैं। इस स्कीम से संबंधित नियम शर्तें Saral Haryana dot G O V dot in portal पर भी उपलब्ध हैं। अधिक जानकारी के लिए या शिकायत के लिए अपने जिला अधिकारी कार्यालय व दूरभाष नंबर है जो पंचकुला का है जीरो एक सौ बहत्तर दो सौ छप्पन बासठ उन्नीस से भी संपर्क कर सकते हैं। ये सभी के लिए सार्वजनिक सूचना भेजी गई है पंचकुला की तरफ से, जिन्होंने इस फार्म में अप्लाई कर दिया हो और जिसका जो अप्लाई अभी तक नहीं कर पाए हैं उनके लिए डॉक्यूमेंटों की लिस्ट उन्होंने दोबारा से सार्वजनिक सूचना के माध्यम से शेयर की गई है। तो यही इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में शेयर करनी थी आप लोगों से। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आज की यह वीडियो देखने के लिए।